नमस्कार दोस्तों, तो भयंकर क्रैश के लिए तैयार हो जाओ। फेड की जो बारह मेंबर कमेटी है उन्होंने है ना एक्चुअली में भी जो बेंचमार्क होता है फेडरल फंड्स का उसकी रेट तीन से तीन पॉइंट दो पाँच कर दी है। ये कमेंट्री एक्चुअली में बहुत खतरनाक साबित हुई है। दो हज़ार आठ के अर्ली में ये ऐसा रेट हाइक हुआ था, ऐसी चीज़ें हुई थी जो फेडरल फंड्स इस रेट पे पहुंच गए थे। और साथ ही साथ जो रेट हाइक तो होना ही था ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव, वो तो कोई बड़ी बात नहीं थी, point seven five basis point होना ही था सेवन फाइव। बट उसके बाद जो बातें की पावल जी ने, उन्होंने ये कहा सीधा सीधा कि वो तब तक नहीं रुकेंगे जब तक ये जो आपकी इन्फ्लेशन है वो कम नहीं हो जाती। इसके लिए उन्हें अगर इकोनॉमिक ग्रोथ को भी बंद करना पड़े, मतलब सेक्रीफाइस इतना नेगेटिव में भी जाए तो भी कोई बात नहीं। तो इस वजह से जब ये कमेंट्री आई मार्केट में तो इम्पैक्ट पड़ना था। यूएस इंडियन मार्केट के हालात देखिए आप, सात सौ अठारह पे बंद हुआ था कल के दिन, सत्रह सात सौ अठारह पे निफ्टी मार्केट आज के दिन सत्रह पाँच सौ पचानवे दिखा रहा है। अभी के टाइम के हिसाब से करीबन एक सौ बाईस पॉइंट नीचे जा चुका है निफ्टी। अब कितना और जाएगा ये अभी नहीं पता, आपको लास्ट में दिख रहा होगा बहुत डायरेक्ट नीचे। DOW JONES के हालात देखिए, इन्फोसिस के दिखाऊंगा, सबके दिखाऊंगा। DOW JONES देखिए, रिकवरी की कोशिश की DOW JONES ने नीचे ऐसे ऊपर आने की, बट नहीं कर पाया, पाँच सौ पॉइंट से ज़्यादा नीचे गिरा है। मैं वही कह रहा हूँ कि पॉइंट्स बहुत खतरनाक हो चुके हैं। नैस्डैक देखिए, नैस्डैक उभरने की कोशिश कर रहा था, फिर दो सौ पॉइंट नीचे चला गया। इन्फोसिस एक ऐसा एक लौता शेयर था जो कि मतलब ना नेगेटिव है ना पॉजिटिव, उसी रेट पे बना रहेगा। तो इन्फी वैसे भी मैं बता रहा हूँ पॉजिटिव न्यूज़ आई थी इन्फी के अंदर, तो थोड़ा बहुत उसका इंपैक्ट दिख रहा है यहाँ पे। WIPRO की अगर बात की जाए, WIPRO भी भयंकर तरीके से नीचे गिरा है, करीबन डेढ़ परसेंट। TATA मोटर्स ढाई परसेंट गिरा है। तो स्टॉक मार्केट इंडिया में आज केयरफुल होकर इन्वेस्ट कीजिएगा, ध्यान रखिएगा कि मार्केट कुछ दिन वॉलेटाइल रह सकती है, बट हाँ फिर वापस बाउंस बैक ज़रूर करती है।